हिट अन्रन केस को लेकर के लगातार दूसरे राज्यों से अब खबरे आना शुरू हो गई है और बस चालकों का गुसा भी सडकों पर नजर आ रहा है लेकिन उत्तर प्रदेश में बस चालक इस समय क्या सोच रहे हैं क्या वो प्राण प्रतिष्ठा में अपनी योगदान दे क्या प्लानिंग है आप बताएं क्या सोच रहे हैं हिट अंड केस को लेकर कर जो पहले जो हमारा स्टेंड था हम आज भी उसी पर काइम है हमने आपके चैनल के माद्धम से अपनी गुहार लगाई थी और आदनी ग्रह मंत्री जी से भी और केंद्री भोतल परवान राजमा सबसे बड़ा संगटन जो बारती परिवान मजदूर महासंग है इस सबी संगटनों से बुलाएं और इसे बात करें बात करें बात करने के बाद ही इस कानून में जो संसोधन सरकार करना है परिवान निगम का अर्प सामिल है इसे सब लोग लंगे हुए है हमारे कारिकारी अद्दक चामिर जावेद जी हैं इनके नेतत्व में हमने सभी काउंटर हर बस इस्टेशन पर हम काउंटर खोल ले हैं 20 तारिक से हमारे काउंटर खोल जाएंगे सबकी ड्यूटी लगा दी गई है सभी करमचारी साथियों की जो हमारे बाहर से भी तीर्द्यात्री देश से आएंगे लखनव आने वाले हैं और या प्रदेश के जो लखनव होकर जाने वाले जितने भी हमारे सरत्दाल होंगे उनके सेवा के लिए जो भी होगा चाय पानी क जो बेवस्ता होगी उनको जाने के लिए बसों की बेवस्ता मोया कराने काम उत्तरप्रदेश रोडवेज करमचारी संगता सारा करमचारी हम अपनी पूर्द तत्पर 22 तारीक के लिए लगे हुए हैं बाई तारीक के बाद में महें जब सरकार खाली होगी उसके बाद सरकडों से वारता के बाद जो भी निड़ने होगा उसके लिए हम आगे आपको सूचित कर देगे पूर्ण रूप से सरद्धालों की सेवा में तत्पर है इसके बाद ही कोई अंदोलन या किसी प्रकार की बात होगी अभी कोई महम बात नहीं है और जो यपवाप आई लिया इतपर कोई प्रदेश के सभी चालकों से अनुरोद कर रहा हूँ आपके चैनल के बात नम से कि किसी प्रकार का कोई धान न दे पहले भगवान उसके बात काम बाद धन्यवाद तो आपने सुना ये थे रजरीश मिश्रा जी जो कि उत्तर प्रदेश परिवाहन जो करमचारी संग उसके प्रवक्ता है और बता रहे थे कि फिलहाल अब बस चालक लग गए है रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में और उसी में वे बिजी रहेंगे और इसके बाद जब कानून जब ये प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी आयोध्या में उसके बाद कानून को ले करके वारता लाप करेंगे और विचार वी मर्श करेंगे जैसा भी आगे होगा उसके रणनीती बनाएंगे तब ते जुडियर मेरे साथ मैं लखरो से अंजरी सिंग राजपूर लोकल 18